Hello guys, welcome back to the Ayurveda channel. Hope you guys are doing well. So आज का जो हमारा वीडियो लेक्चर होगा वो हमारा सुश्रुत निदान का सिक्स्थ अध्याय जो कि हमारा प्रमेह निदान है उस पर होगा। तो जैसा कि आप जानते हैं हमने प्रीवियसली एक से लेके फिफ्थ अध्याय तक सुश्रुत निदान की कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपने वो अभी तक विजिट नहीं किया है तो आप हमारे पेज पर जाके प्लेलिस्ट है सुश्रुत निदान, वहाँ पे आप विजिट कर सकते हैं, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी प्लेलिस्ट पे, आप वहाँ पे भी जाके सारे लेक्चर्स विजिट कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे अपने आज के टॉपिक पर जो कि हमारा प्रमेय है। तो देखते हैं, जैसा कि आप लोगों ने पहले भी अपने चरक निदान में प्रमेह के लिए पढ़ लिया होगा, बट अब सुश्रुत के अकॉर्डिंग हम पढ़ेंगे प्रमेह। तो सबसे पहले प्रमेह का यहाँ पर तीसरे नंबर श्लोक में कारण बताया गया है जो कि निदान होता है, तो उसको पहले देखते हैं। आचार्य सुश्रुत ने प्रमेह के निदान में वर्णन करते हुए बताया है, दिवा स्वप्न अव्यायाम आलस्य प्रसक्तम शीत स्निग्ध मधुर मेध्य द्रव्य अन्नपानम सेविनम पुरुषम जानियत प्रमेह भविष्यतीति। तो यहाँ पे आचार्य सुश्रुत ने बताया है कि जो दिवा स्वप्न करता है, अव्यायाम जो व्यायाम नहीं करता है, आलस्य प्रसक्तम जो आलसी पुरुष है और वो निरंतर शीत स्निग्ध मधुर मेद द्रव्य अन्नपान का सेवन करता है, मतलब मेद द्रव्य जो मेद को बढ़ाता है शरीर के, मेदवर्धक अन्नपान का सेवन करता है, वो व्यक्ति को जो होता है प्रमेह होता है। तो जो दिन में स्लीप सोता है, हमारे Ayurveda में बताया गया है कि दिवा स्वप्न से जो होता है प्रमेह होता है। जो हमेशा आलस, जो एक्सरसाइज नहीं करता, जो हमेशा खाली शीत मधुर स्निग्ध मेद द्रव्य को खा और केवल ही केवल सोता है और बिल्कुल व्यायाम नहीं करता, उस पुरुष को जो होता है प्रमेह होता है। नीचे विमर्श में भी बताया है, दिन में शयन करने वाले, व्यायाम करने वाले तथा आलस्य आलस्य युक्त पुरुष को शीतल स्निग्ध मधुर मेधोवर्धक अधिक पतले अन्न और पान का सेवन करने वाले मनुष्य को प्रमेह होगा, ऐसा जान लेना चाहिए। फिर नीचे विमर्श में आप देख सकते हैं, यहाँ पे माधव लिखा होगा, लेकिन आप उसे काट के चरक लिख देंगे, क्योंकि आचार्य चरक ने बताया है कि आज से सुखम स्वप्न सुखम दधीनी ग्राम में औदुक परसा पयसी। तो यहाँ पे क्या बताया है कि जो हमेशा सुख, क्या मतलब कि हमेशा जो होता है शयन करता है, केवल खा के सो जाना बिना एक्सरसाइज के, स्वप्न सुख जो क्या कहते हैं स्वप्न मतलब हमेशा सोते रहता है, और ग्राम में औदक और नवीन अन्नपान का सेवन, नवा अन्नपानम का सेवन करता है, उसको क्या होगा, उसको प्रमेह होगा। तो यहाँ पे माधव लिखा है, लेकिन आप उसे कट करके चरक लिख लेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है। फिर बढ़ते हैं आगे, यहाँ पे कुछ बताया गया है नीचे, कारण के बाद अब संप्राप्ति का वर्णन किया गया है। तस्य चैवं प्रवृत्त्यम परिपक्व एवं वात पित्त श्लेष्मणो यदा मेदसा। तो इसमें क्या होगा, ऊपर बताया कि जो भी प्रमेह जनक आहार विहार होता है उसका सेवन करने से क्या होगा, वात पित्त श्लेष्म तीनों दोष प्रकोपित होगा और क्या करेगा, मेद धातु मेदसा सहत्य मतलब मेद धातु के साथ जो होता है संयुक्त होकर मूत्रवाह स्रोतांसम मूत्र व स्रोत उसके पास जो होता है गति करके जो होता है बस्तिर मुख आश्रित्य, बस्ती के मुख को जो होता है घेर कर वहीं पे स्थित हो जाता है और क्या उत्पन्न करता है, प्रमेह उत्पन्न करता है। तो क्या बताया गया है कि जब हम लोग प्रमेहजनक निदानों का सेवन करते हैं जिससे क्या होगा, वात पित्त और कफ जो होता है प्रकोपित होकर मेद धातु के साथ संयुक्त हो जाएगा और जो होता है मूत्र व स्रोतस के वहां जाके बस्तिर मुख आश्रित्य, बस्ती के मुख को जो होता है घेर कर वहां पे जो होता है प्रमेह की उत्पत्ति करता है। इस प्रकार जो होता है आचार्य सुश्रुत ने संप्राप्ति के बारे में वर्णन किया है। फिर आचार्य सुश्रुत ने यहाँ पे पूर्व रूप के लिए बताया गया है, पूर्व रूप के लिए उन्होंने बताया है तेषाम तु पूर्व रूपाणि हस्तपाद तल दाह। क्या बताया है, हस्तपाद और तल में जो होता है दाह बताया है। यहाँ पे आप इसे देखेंगे, आप इसे हाईलाइट करेंगे। हस्तपाद तल में दाह बताना किस में होता है, प्रमेह में होगा। स्निग्ध पिच्छल गुरुता गात्राणाम मधुर शुक्ल मूत्रता, और कैसा मूत्र होगा इसे भी आप हाईलाइट करेंगे, मधुर होगा, शुक्ल होगा मूत्र का स्राव। आपको पता है कि प्रमेह रोगी यदि मूत्र का त्याग करता है और उसमें क्या होगा, चींटियां लगती हैं, क्योंकि उनका मूत्र जो होता है मधुर होता है। तंद्रा साध पिपासा दुर्गंधश्च श्वास तालु जिह्वा दंतेषु मलो उत्पत्ति जटिला भाव केशानाम वृद्धश्च नखानाम। आप ये दो तीन वर्ड हाईलाइट करेंगे, आपको सारी चीज़ें याद रखने की ज़रूरत नहीं है। आपको पहले याद रखना है हस्त पाद तल में क्या होगा, दाह होगा, उस, उनका मूत्र कैसा होगा, मधुर शुक्ल और कैसा होगा मूत्र होगा, ये सब कॉमन है। उसमें तंद्रा होगा, पिपासा होगा, दुर्गंध श्वास, ये सब कॉमन है, आपको याद रखना है। जटिल भाव केशा नाम वृद्धश्च नखा नाम, क्या होगा, उनका जो केश होता है वो उसे कैसे कहते हैं, जब हम ऑयली हो जाता है हेयर तो जटिल मतलब उसमें एक दूसरे में चिपक जाता है, गुथ जाता है, तो उसी के प्रकार जटिल भाव केशा नाम वृद्धश्च नखा नाम, और नखों की वृद्धि होती है। ये लक्षण जो होते हैं पूर्व रूप हैं, ये प्रमेह के पूर्व। तो कुछ पॉइंट्स आपको याद रखना है। हस्तपाद तल में क्या होगा, दाह होगा और शुक्ल और मधुर मूत्र का त्याग कर लेगा, जटिल भाव केशा नाम वृद्धश्च नखा नाम, तो ये उनके जो होता है पूर्व रूप है, आपको इस प्रकार उसे याद रखना है। फिर यहाँ पे सामान्य लक्षण का, लक्षण के बारे में वर्णन किया है, तत्र अवील प्रभूत मूत्र लक्षणा, ये तो कॉमन है, प्रमेह में क्या होगा, अवील और प्रभूत मात्रा में मूत्र का त्याग करेगा। आपको पता है जो भी प्रमेह रोगी होता है उनको जो होता है यूरिनेशन फ्रीक्वेंट होता है, तो मूत्र जो होता है प्रभूत मात्रा में होगा। और यहाँ पे अविल, अविल का मतलब होता है कलुषित, मतलब धुंधला मूत्र का त्याग करेगा और अधिक मात्रा में, तो ये उनके सामान्य लक्षण है। फिर यहाँ पे बताया गया सर्व एवं सर्व दोष समुत्था सह पीड़िका भी, मतलब यहाँ पे बताया जितने भी प्रमेह पीड़िका हैं, कितने प्रमेह पीड़िका होते हैं, आचार्य चरक ने सात प्रमेह पीड़िका के बारे में बताया है और आचार्य सुश्रुत ने दस प्रमेह पीड़िका के बारे में बताया, तीन और एक्स्ट्रा बताया। वो हम आगे पढ़ेंगे अध्याय के। अभी मैं यहाँ पे आपको सिर्फ नंबरिंग बता रही हूँ, नाम हम आगे देखेंगे। तो आचार्य चरक ने सात प्रमेह पीड़िका बताई और आचार्य सुश्रुत ने दस प्रमेह पीड़िका बताई, ठीक है। तो ये हम लोग ने देख लिया। यहाँ पे लिखा लिखा है सर्व एवं सर्व दोष समुत्थान स पीड़िका भी, मतलब जितने भी प्रमेह पीड़िका हैं और जितने भी प्रमेह सब कैसे होंगे, त्रिदोषज होंगे। सॉरी, सभी कैसे होंगे, त्रिदोषज होंगे। फिर हम बढ़ते हैं आगे और देखते हैं, आप लोगों ने चरक में पढ़ा होगा निदान में टोटल प्रमेह कितने होते हैं, ट्वेंटी टाइप्स होते हैं, जिनमें से कफज कितने होते हैं, दस होते हैं, पित्तज कितने होते हैं, छः होते हैं, और वातज कितने होते हैं, चार होते हैं। तो आप अपने पेज के टॉप पर लिख लेंगे, ये बहुत ही जनरल है, ये आप लोग ने लास्ट ईयर भी पढ़ा होगा अपने थर्ड ईयर में। तो ये हम लोग को पता है कि टोटल प्रमेह कितने होते हैं, ट्वेंटी टाइप्स। फिर बढ़ते हैं आगे और कफज प्रमेह को, कफज प्रमेह के नामों को पढ़ेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे कफज प्रमेह के लिए बताया है, यहाँ पे बताया गया है तत्र कफ उदके इक्षु वालिका सुरा सिक्ता शनैर लवण पिष्ट सांद्र शुक्र फेन मेह दश साध्य दोष दूष्याणाम समक्रियत्वा। आपको ये याद रखना है कि कफज कैसा होगा, हमेशा कफज जो होता है साध्य होगा। क्यों साध्य होगा? क्योंकि उनका जो दोष है और दूष्य, यहाँ पे दोष कौन से हैं, कफ, दूष्य कौन है, मेद और मज्जा। ये कैसे हैं, दोनों का जो होता है सेम है, मतलब दोनों ही कैसे होते हैं, रूक्ष और उष्ण होते हैं। और इनका इनका कैसा होगा चिकित्सा में, कटु तिक्त कषाय, दोनों के चिकित्सा भी कॉमन है। तो इनकी चिकित्सा समान होने की वजह से इनके दोष दूष्य जो होता है सुख साध्य बताया गया, इनके लिए एक ही चिकित्सा से दोष दूष्य का शमन हो जाएगा। तो इसलिए कफज प्रमेय क्या होता है, साध्य बताए हैं। कौन से कौन से हैं देखते हैं नीचे, उदक में, इक्षु में, सुरा में, सिक्ता में, शनैर में, लवण में, पिष्ट में, सांद्र में, शुक्र में और क्या है, फेन में। ये दस प्रमेय उत्पन्न होते हैं और इनमें दोष और दूष्य की चिकित्सा समान होने के कारण इन्हें हमने इन्हें आचार्य सुश्रुत ने साध्य बताया है। तो आपको ये चीज़ याद रखना है, कफज प्रमेय कैसे होते हैं, साध्य होते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं वातज प्रमेय के बारे में, सॉरी पित्तज प्रमेय। कफज प्रमेय के विमर्श में भी आप यहाँ देखेंगे कि कफज दोष कौन सा है, कफज है, दूषित कौन सा है, मेद और मज्जा है, दोनों ही रूक्ष और उष्ण होते हैं, साथ ही में कटु तिक्त कषाय से शांत होते हैं। तो इनकी चिकित्सा समान होने की वजह से वो कैसे हैं, वो सुख साध्य हैं। तो ये आपको यहाँ से विमर्श से देख लेना है। फिर बढ़ते हैं हम अपने पित्तज प्रमेय के लिए। पित्तज प्रमेय कितने होते हैं, पीछे भी मैंने आप लोगों को बताया, टोटल छः होते हैं। पित्त, आप श्लोक देखेंगे पित्तज प्रमेय के, पित्त अनिल हरिद्र अम्ल क्षार मंजिष्ठा शोणित मेहा षड याप्य दोष दुष्याणाम विमश विषम क्रियत्वत्वा। आपको पीछे भी हाईलाइट करना है समक्रियत्वात। समक्रियत्वात मतलब जिनका दोष और दोष का क्रिया कैसा है, सम है, सम होने की वजह से वो साध्य हैं। तो आपको ये याद रखना है। आप कफज में यहाँ पे पीछे देखेंगे आपको ये चीज़ कैसे याद रखनी है, जो कफज होता है वो स से साध्य है और स से समक्रिय है। तो क्वेश्चन जब बनेगा समक्रियत्वात्, अगर क्वेश्चन आया किस प्रमेय के लिए है वातज पित्तज कफज, तो आपको ये याद रखना है स, कफ साध्य कौन सा प्रमेय था, कफज था साध्य, स से साध्य है और स से समक्रियत्वात् है। तो ये चीज़ आप इस प्रकार याद रखेंगे तो आपको आसानी होगी। फिर आगे बताया है पित्तज प्रमेय के लिए विषम क्रियत्वात्। विषम क्रियत्वात् किसके लिए बताया, पित्तज के लिए और याप्य बताया है उसके लिए। तो ये चीज़ आपको याद रखना है कितने प्रकार के पित्तज है, पित्त अनिल, अनिल है, हरिद्रा है, अम्ल है, क्षार है, मंजिष्ठा है, शोणित है। ये जो होता है छह प्रकार के पित्तज हैं और इनके दोष और दोष की चिकित्सा विषम है, इसलिए इसे जो होता है याप्य बताया गया है। तो आपको इस प्रकार याद रखना है। फिर यहाँ पे जो होता है वातज प्रमेह के लिए बताया, हमने बताया है पीछे, पीछे इंट्रोडक्शन में कि टोटल कितने होते हैं वातज, वातज प्रमेह टोटल चार होते हैं। तो यहाँ पे इसी प्रकार श्लोक में भी देखेंगे आप दसवें नंबर श्लोक में, तो आप यहाँ पे देखिए वातस सर्पी वसा क्षौद्र हस्ति मेहश्च असाध्यत्मा महा महात्य इक्तवात। आप इस वर्ड को हाईलाइट करेंगे। वातज प्रमेय कितने हैं, सर्पी है, वसा है, क्षौद्र है, हस्ती, ये चार प्रकार के जो होता है प्रमेय वातज है और ये महा महा महात्य इक्तवात। आप ये वर्ड हाईलाइट करेंगे। कफज में क्या था, स से साध्य कफज था और स से क्या था, समक्रियत्वात, क्योंकि कफज के लिए क्या था, दोष दोष समान थे। पित्तज के लिए क्या था, विषम क्रियत्वात था और वातज के लिए महात्य महात्यत्वात है। तो आप ये चीज़ याद रखेंगे। और ये कैसा है, असाध्यत्मा। वातज कैसा होता है, हमेशा असाध्य। तो आप अपने पेज के टॉप पर ये चीज़ लिख लेंगे कि कफज प्रमेय कैसा था, कफज साध्य था, व पित्तज प्रमेय कैसा था, पित्तज याप्य था, और वातज प्रमेय कैसा है, वातज प्रमेय जो होता है वो असाध्य होता है। तो आप ये चीज़ इस प्रकार अपने पेज के टॉप पर लिख लेंगे तो आपको वो पढ़ने में आसानी होगी। तो इस प्रकार हमने सारे प्रमेय के नाम देख लिए। अब उनके जो होता है विशेष लक्षण को देखेंगे। अब वातज असाध्य क्यों है, आप इसके लिए नीचे विमर्श में देखिए। यहाँ पे मधुर रस और स्निग्ध गुण दोनों वातनाशक है, परंतु दोनों ही दोष मेद को बढ़ाता है। अगर जो मधु, अगर हम वात को शमन करने के लिए, अगर हम वात दोष को शमन करने के लिए मधुर और स्निग्ध देते हैं तो हमारा दोष क्या है प्रमेय में, मेद और मज्जा है, तो वो दोनों ही दोष मधुर और स्निग्ध से बढ़ेंगे। तो अगर हम एक को घटाना चाहेंगे तो दूसरा बढ़ जाएगा, इसीलिए वो असाध्य बताया गया वातज प्रमेय, क्योंकि इनका क्रिया कैसा है, विषम क्रिया होने की वजह से। फिर यहाँ पे देखेंगे हम कफज प्रमेय के प्रत्येक के लक्षण के हिसाब से, तो यहाँ पे देखिए आपको पता है यहाँ पे देखिए तत्र श्वेतम वेदनम उदक सादृश्यम उदक में ही मेहती। यहाँ पे क्या बताया उदक मेह के लिए, उदक मेह के लिए बताया है उदक मेह वाला व्यक्ति श्वेत, श्वेत और वेदना रहित और जल के समान मूत्र का। आपको पता है उदक मतलब क्या होता है, यहाँ पे भी देखिए मैंने लिख लिया है, आप भी लिख लेंगे इसी प्रकार से कि उदक मतलब होता है जल, और जल कैसा होता है, जल स्वच्छ होता है, श्वेत। तो उसी प्रकार जो होता है उदक में वाला व्यक्ति कैसा मूत्र त्याग करता है, श्वेत वेदना रहित जल के समान। उदक से ही नाम है जल, जल मतलब श्वेत, श्वेत होता है और कैसा होगा, वेदना रहित मूत्र का त्याग करता है। तो आपको ये तो एमसीक्यूज में इतना इजी आएगा नहीं। तो फिर आगे देखते हैं इक्षु, इक्षु रस तुल्यम इक्षु बालिका में ही। अब ये भी नहीं देंगे, अगर ये वर्ड दे देंगे तो आपको साफ साफ पता चल जाएगा कौन है, इक्षु रस तुल्य, ऑफ कोर्स इक्षु बालिका होगा, तो ये भी आपको क्यों देंगे, लेकिन आपको इसको याद रख ज़रूर रखना है। फिर यहाँ पे सुरा में, सुरा में के लिए बताया, सुरा में ही सुरा तुल्यम, ये भी क्यों देंगे, क्योंकि इसके वर्ड में ही है सुरा में ही सुरा तुल्यम, तो ये भी नहीं देंगे। फिर यहाँ पे बताया सरुजम सिक्ता अनुवृद्धम सिक्ता में ही, आपको ये चीज़ याद रखना है कि सरुजम, आप नीचे देखेंगे यहाँ पे सिक्ता मेह वाला व्यक्ति पीड़ा से पीड़ा के सहित तथा कफ, कफ से बनी छोटी छोटी बालू का रेती के कणों से युक्त मूत्र का त्याग। सिक्ता मतलब आपको पता है एक सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं, तो जो सिक्ता मेह वाला रोगी रहेगा वो छोटे छोटे बालू के कण से युक्त मूत्र त्याग करेगा। कैसे, सरुजम। आप इसको कैसे याद रखें, स से सिक्ता, स से सरुजम। तो आपको ये चीज़ कोरिलेट करना पड़ेगा कि जो सिक्ता में वाला रोगी कैसा होगा, वेदना से युक्त मतलब रुजा से युक्त और छोटे छोटे सिक्ता मतलब कण, बालू के कण जैसे होते हैं उस प्रकार के जो होते हैं मूत्र को त्याग करेगा। फिर आपको याद रखना है शनैर में ही का, यहाँ पे देखेंगे शनैर स कफम मृतसनम शनैर में ही, तो शनैर में ही क्या होता है, धीरे धीरे में कफ से युक्त और मृतसनम। आप यहाँ देखेंगे शनैर में ही वाला व्यक्ति धीरे धीरे तथा कफ मिश्रित व चिकना मूत्र त्याग करता है। तो आपको ये वर्ड हाईलाइट करना है मृतसनम, क्योंकि अगर ऐसा आ जाए शनैर स कफम डैश शनैर में ही, तो आपको ये वर्ड याद रखना है कि बीच में कौन सा वर्ड है, मृतसनम। ये चीज़ आपको यहाँ पे याद रखनी है। जो चीज़ आपको मैं याद रखनी है वो मैं आपको बता दूंगी हाईलाइट करने के लिए, आप उतना ही पढ़ेंगे, बाकी तो आप देख के ही समझ जाएंगे। फिर यहाँ पे बताया लवण, विशदम लवण तुल्य लवण में ही, लवण वाले लवण में ही से ग्रस्त व्यक्ति जो होता है विष विशदम लवण तुल्य मतलब व्यक्ति स्वच्छ और नमक, नमक के घोल के समान मूत्र त्याग करता है, विशदन लवण तुल्यम। तो आप यहाँ नीचे विमर्श में देखेंगे लवण में ही वाला व्यक्ति स्वच्छ तथा नमक के घोल के समान मूत्र त्याग करता है। तो आपको ये भी यहाँ पे हाईलाइट कर लेना है विशद वर्ड को, डैश लवण तुल्य लवण में ही आ जाएगा, ऑप्शन दे देंगे। तो आपको ये याद रखना है कि उसमें क्या होगा, विशद होगा। फिर आपको यहाँ रखना है पिष्ट में ही के लिए क्या बताया, हिस्ट रोमा पिष्ट रस तुल्यम पिष्ट में ही, पिष्ट में ही ग्रस्त व्यक्ति रोमान, रोमांच युक्त हो के पिष्ट रस मतलब जल में घोले हुए आटे, पिष्ट रस क्या होता है, जब आटे को जल में घोल दे तो कैसा वो एकदम वाइटिश वाला मतलब जल हो जाता है बिल्कुल, तो वैसा मूत्र त्याग करता है। और कैसा हिस्टरोमा, हिस्ट रोमांच युक्त मतलब कि रोमांच युक्त होकर पिष्ट रस के समान, अ, आटे में घोल के समान मूत्र का त्याग करता है। ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है। आपको ये वर्ड भी, हिस्ट्रोमा वर्ड भी हाईलाइट कर लेना है, इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पे आप इस वर्ड को भी हाईलाइट कर लेंगे। फिर यहाँ पे बताया अविलम सांद्रम सांद्र में ही, सांद्र में ही कैसा होता है, अविल, अविलम सांद्रम सांद्र में ही यहाँ पे आपको बताया है। सांद्र के अविलम कैसा होता है, कलुषित, कलुषित मतलब जो होता है धुंधला टाइप जो होता है, उस प्रकार आपको जो होता है गाढ़ा मूत्र त्याग करेगा सांद्र में ही। फिर यहाँ पे शुक्र तुल्यम शुक्र में, शुक्र में ही में क्या होगा, शुक्र के साथ होगा, ये भी इजी है, आपको ऐसा कुछ हार्ड नहीं है कि याद होने के लिए क्वेश्चन होगा। फिर आपको ये याद रखना है स्तोकम स्तोकम सब फेनम फेन में ही, आपको ये वर्ड यहाँ पे हाईलाइट रखना है, स्तोकम स्तोकम सॉरी हाईलाइट करना है, ये वर्ड आपको आ सकता है क्योंकि फेन में ही में कैसे होगा, मतलब स्तोकम स्तोकम मतलब थोड़ा थोड़ा जो होता है फेन झाग के साथ वो मूत्र का त्याग करेगा। तो कफज में टोटल दस थे तो हमने देख लिया। आपको इसमें हाईलाइट क्या करना है वो मैं आपको बताऊंगी, आप वो चीज़ ध्यान से हाईलाइट करेंगे। सबसे पहले आप उसे हाईलाइट करेंगे मृत्सन। मृत्सन किसके लिए बताया, शनैर स कफम, शनैः स कफम मृत्सन शनैर में, तो शनैर में के लिए आपको याद रखना है। फिर आपको सरुजम हाईलाइट करना है, सरुजम मूत्र किस में त्याग हो रहा था, सिकता में, स से सिकता, स से सरुजम, तो आपको ये चीज़ हाईलाइट करना है। फिर आपको विशद वर्ड हाईलाइट करना है, किसके लिए, लवण में के लिए बताया, विशदम लवण तुल्यम लवण में ही। रिस्ट रोमा किसके लिए बताया है, रिस्ट रोमा आपको बताया है रिस्ट पिष्ट, आपको ऐसे याद रखना है रिस्ट पिष्ट, तो पिष्ट में ही के लिए रिस्ट रोमा, तो आपको ये प्रकार से याद रखना है। फिर अविलम सांद्र में ही सांद्र, ये तो नहीं पूछेंगे। स्तोक्तम स्तोक्तम किसके लिए बताया गया आपको, फेन में ही के लिए, ये चीज़ आपको यहाँ पे हाईलाइट करनी है। फिर बढ़ते हैं हम अपने पित्तज प्रमेह के लक्षण की तरफ। पित्तज प्रमेह के लक्षण के लिए यहाँ पे बताया गया है, पीछे हम इंट्रोडक्शन में उसके नाम पढ़ चुके हैं छः पित्तज प्रमेह के लिए, उसके लक्षण यहाँ पे सब कुछ बहुत आसान है, आपको एज सच कुछ हाईलाइट करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अंडरलाइन कर लेंगे आप लोग क्योंकि सब नाम में ही वर्ड भी दिया गया है। सफेना मच्छ नील में ही नील, तो यहाँ पे नील वर्ण का अगर मूत्र त्याग कौन करेगा, जो नील में ही, तो इसमें कुछ आपको याद नहीं, नील में ग्रस्त व्यक्ति फेनयुक्त और निर्मल और नील रंग का मूत्र त्याग करेगा, कोई इतना हार्ड है नहीं, अगर ये वो आ भी जाएगा तो आपको पता चल जाएगा कि वो नील में ही का। सदाहम हरिद्राभ्याम हरिद्रा में, ये भी नहीं आएगा। स सदाहम हरिद्राभ्याम हरिद्रा, हरिद्राभ्याम किसमें, ऑफकोर्स हरिद्रा में ही में होगा, कोई ऐसा टफ नहीं है। अम्ल रस गंध अम्ल में ही, ये भी नहीं आएगा। अम्ल रस गंध तो आपको पता चल जाएगा किसमें होगा, अम्ल में ही में होगा।
फिर आपको यहाँ पे बताया स्तुत क्षार प्रतिमाम क्षार में ही, ये भी नहीं आएगा। मंजिष्ठा उदक प्रकाशम मंजिष्ठा में ही, ये भी आपको पता चल जाएगा। उसके वर्ड में ही कौन से प्रमेय का ये नाम छुपा है, तो इतना आसान तो एज सच आएगा नहीं, लेकिन आपको अंडरलाइन कर लेना, हाईलाइट करने की ज़रूरत नहीं है। शोणित प्रकाशम शोणित में ही, ये भी कुछ आएगा नहीं। तो ये टोटल हमने पित्तज देख लिए, तो ये सब इसमें सारे बहुत ईजी हैं, एज सच कोई डिफिकल्ट नहीं है। फिर अब हम बढ़ते हैं वात की तरफ। नीचे आप देखेंगे यहाँ पे भी सबके नाम में ही उनके लक्षण छुपे हैं, तो आपको भी यहाँ पे कुछ चीज़ें अंडरलाइन, कुछ जो हाईलाइट करने वाली वर्ड होगी वो मैं आपको बताऊंगी। सर्पी प्रकाशम सर्पी में ही मेहती, ये आपको पता है, इसमें भी नाम है सर्पी में का होगा। वसा प्रकाशम वसा में ही, ये भी बहुत आसान है। क्षौद्र रसवर्ण क्षौद्र में ही, ये आपको क्यों देंगे ऐसा कि क्षौद्र रस वर्ण कौन से प्रमेह का है, क्षौद्र प्रमेह का होगा, आपको पता ही चल जाएगा। वसा प्रकाश किस मेह का है, वसा, वसा मेह का होगा, ये भी आपको पता होगा। फिर जो चीज़ हस्ती में ही मैं हाईलाइट करना, आप वो हाईलाइट करेंगे। आप ये वर्ड यहाँ पे हाईलाइट करेंगे, मत मत अंग वदन, मतलब इसमें क्या बताया है, जो हस्ती में ही वाला, जो हाथी के समान जो होता है, निरंतर मूत्र त्याग करता है, उसके लिए यहाँ पे आप हाईलाइट करेंगे मत मत अंग वदन उपप्रबदनम हस्ती में ही मेहती। आपको ये वर्ड हाईलाइट करना है कि जो हस, हस्ती में ही, हस्ती के समान, हाथी के समान जो निरंतर मूत्र का त्याग करता है वो कौन होता है, हस्ती में। तो इसमें आपको एक वर्ड सिर्फ केवल हाईलाइट करना है, बाकी आपके लिए बहुत ईजी है, एज सच कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं। फिर बढ़ते हैं हम आगे प्रमेह के उपद्रव की तरफ। यहाँ पे प्रमेह के उपद्रव का वर्णन किया है, आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट, आप यहाँ पे साइड में लिख लेंगे प्रमेह के कितने उपद्रव बताएं, ट्वेंटी। ये भी ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि सुश्रुत निदान में प्रमेह के कितने उपद्रवों का वर्णन किया गया था, तो नंबरिंग के लिए आपको याद रखना है ट्वेंटी, ये चीज़ आप साइड में लिख लेंगे। फिर यहाँ पे बताया है हम एक एक उपद्रव देखेंगे, जो इम्पोर्टेंट होगा वही हाईलाइट करेंगे। पहले यहाँ कफज प्रमेह के उपद्रव के लिए बताया गया है, मक्षिको उपसर्प आलस्य मांस उपचय प्रतिशया स्थौल्य अरोचक विपाक कफ प्रसेक छर्दी निद्रा कास श्वास चेति श्लेष्म जान उपद्रवा। तो ये कफज के लिए बताया है। यहाँ पे आप देखेंगे इस चीज़ को, सॉरी आप यहाँ पे इस वर्ड को देखेंगे, मक्षिको मतलब जो मक्षिकों का प्रमेह जो रोगी होता है कफज प्रमेह, उनके मूत्र पर बैठना, आलस्यम, आलस्य आएगा, कफज है तो आलस्य आएगा, और मांस उपचय मतलब मांस का उपचय होगा, ये भी आपको पता है। प्रतिशय आप हाईलाइट करेंगे, प्रतिशय किसके उपद्रव में, कफज प्रमेह के उपद्रव में हो रहा है। स्थौल्य होगा, ये भी आपको पता है, मोटापा किस में आएगा, कफज प्रमेह में।
अरोचक इंपॉर्टेंट है, आप इसे हाईलाइट करेंगे। अरोचक कौन से के लिए बताया? अविपाक। कफ प्रसेक में छर्दी, निद्रा, काश, श्वास, ये सब आपको पता है कफज के लिए। आपको कफज में क्या क्या हाईलाइट करना है? एक तो आपको प्रतिशय हाईलाइट करना है, अरोचक इंपॉर्टेंट आप उसको हाईलाइट करेंगे, बाकी सब आपको लक्षण देख के पता ही चल जाएगा किसके ऊपर निद्रा, काश, श्वास आएगा, छर्दी आपको पता चल जाएगा कफज प्रमेह का है। फिर यहाँ पे बताया गया है पित्तज के लिए वृष्यो बस्ती भेदो मेड़ तोदो हृदशूलम अम्लिका ज्वर अतिसार अरोचक। आप, आपको ये वर्ड यहाँ पे हाईलाइट करना है। अरोचक जो होता है वो कफज के लिए भी बताया था और पित्तज के लिए भी बताया है, आपको ये यहाँ पे हाईलाइट करना है। वमतु परिधूमा नाम दाहो मोचा पिपासा निद्रा नाश को अंडरलाइन करेंगे। पांडु रोग पीत विण मूत्र नेतृत्वम चेती पैतिकाम। तो पित्तज में क्या बताया, आपको क्या हाईलाइट करना है? एक तो हृदयशूल, आपको ये या हाईलाइट करना है। यहाँ पे पित्तज में हृदयशूल बताया और हृदय ग्रह किसमें बताया? वातज में। तो आपको हृदयशूल यह अंडरलाइन करना है। और यहाँ पे वृषण, यहाँ आपको ये वर्ड हाईलाइट करना है क्योंकि ये किसके लिए बताया? ये पित्तज के लिए बताया। फिर अरोचक, अरोचक जो होता है आपको वह अंडरलाइन करना है कि अरोचक जो होता है हमको कफज में भी बताया था, अरोचक जो होता है हमको पित्तज में भी बताया है, लेकिन यहाँ पे अरोचक स्थैतिल्य के साथ बताया था, यहाँ पे अरोचक ज्वर अतिसार के साथ बताया। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। फिर आपको यहाँ पे अंडरलाइन करना है हृदय शूल किसके लिए, शूल हो रहा है पित्तज में, ग्रह हो रहा है वातज में, तो ये आप आगे देखेंगे वातज के लिए। हृदय ग्रह लौ अनिद्रा स्तंभन कंपन शूलम, ये सब किसके लिए बताया? वातज के लिए बताया है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है, आप ऊपर पेज के टॉप पर जैसे मैंने लिखा आप या इस प्रकार लिख लेंगे कि हृदय शूल किसके लिए बताया है, शूल आ रहा था पित्त के लिए। ये देखिए आप इस प्रकार लिख लेंगे कि हृदय शूल, हृदय शूल किसके लिए बताया है? पित्तज का उपद्रव के लिए। और ग्रह किसके लिए बताया है? वातज के लिए। ये चीज़ आप यहाँ पे जैसे मैंने लिखा आप लिख लेंगे। फिर आप एक चीज़ और लिख लेंगे, अरोचक कौन से कौन से प्रमेय के उपद्रव में बताया है? अरोचक, अरोचक बताया है हमारे कफ के लिए और पित्त के लिए। आप यहाँ पे ऐसे लिख लेंगे पेज के टॉप पर। फिर यहाँ पे आपको पता है निद्रा अधिकता किस में आएगी? कफज के लिए आएगी। निद्रा नाश किसके लिए आएगा? पित्तज के लिए आएगा। अनिद्रा किसके लिए बताया गया? वातज के लिए। तो ये इंपॉर्टेंट जो था वो मैंने आपको बता दिया। आप स्लैश करके नंबर लिख लेंगे कितने उपद्रव के लिए बार, बारे में बताया, टोटल ट्वेंटी उपद्रव के बारे में बताया। तो जो चीज़ इंपॉर्टेंट था वो हमने देख लिया। अब बढ़ते हैं आगे हमारे प्रमेह पीड़िका के वर्णन की तरफ। प्रमेह पीड़िका के लिए क्या बताया है?
आपको, आपने चरक में पढ़ा होगा टोटल कितने प्रमेह पीड़िका थे, सात बताए गए थे, और सुश्रुत के लिए कितने बताए हैं, टोटल दस बताए हैं। तो आप इस प्रकार उसे याद रखेंगे। यहाँ पे हम देखेंगे प्रमेह पीड़िका के बारे में। आचार्य सुश्रुत ने आचार्य चरक से तीन और एक्स्ट्रा बताए हैं, उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे यहाँ पे। अब यहाँ पे बताया है कि वसा और मेद धातु से व्याप्त शरीर में, तो तत्र वसा मेदो अभ्याम शरीर से त्रिदोषज। तो यहाँ पे क्या होता है, आप नीचे देखेंगे, आप यहाँ पे ये दो वर्ड हाईलाइट करेंगे कि, कि किन दो के वजह से जो होता है प्रमेह पीड़िका की उत्पत्ति में। वसा और मेद धातु से व्याप्त शरीर वाले प्रकोपित वात आदि तीनों दोष से आक्रांत धातु वाले प्रमेह में शरीर में दस पीड़िका उत्पन्न करते हैं। उनका नाम क्या है? तद शराविका, सर्षपिका, कच्छपिका, जालिनी, विंता, पुत्रग्नि, मसूरिका, अलजी, विद्रधि और विदारिका। ये दस है। आपको इन दस के नाम याद होना बहुत ज़रूरी है। आपको चरक में बताया था शराविका, कच्छपिका, जालिनी, सर्षप, अलजी, विद्रधि, विंता, ये टोटल था आचार्य चरक के अनुसार। और आचार्य सुश्रुत ने पुत्रग्नि, मसूरिका और विदारिका, ये तीन एक्स्ट्रा बताए हैं, आपको ये तीन याद रखने हैं। इस प्रकार टोटल आचार्य सुश्रुत ने दस प्रमेह पीड़िका का वर्णन किया है। फिर हम आगे देखेंगे प्रमेह पीड़िका के भी विशेष लक्षण के बारे में यहाँ पे आचार्य सुश्रुत ने बताया है। यहाँ पे आप देखेंगे शराव मात्र तद्रुपा निम्न मध्य शराविका। जैसे आपको पता है शराविका क्या होता है, कोई भी एक ऐसे शराब आपको पता है जैसे कटोरी टाइप, इस प्रकार में क्या होगा, बीच में से निम्न मतलब मद नीचे होता है। उसी प्रकार हमारा शराविका जो पीड़िका होता है वो भी बीच में से कैसा होगा, अंदर के साइड, ये ऐसा होगा, ठीक है। फिर यहाँ पे सरशप के बारे में बताया है शराविका, तो गौर सरशप संस्थानाम तत्प्रमाणम च सर सरशिपी। तो यहाँ पे गौर सरशप, जो गौर सरशप होता है उसके आकार का कौन होता है, सरशपिका। फिर यहाँ पे बताया है कच्छपिका के लिए सदाहम कर्म क्रुम संस्थानाम गे कच्छपिका। कच्छपिका कैसे होगा, कछुए के जो ऊपर, कछुए का ऊपर पीठ होता है उसके समान का होता है दाहा युक्त, कैसा होगा, कच्छपिका। जालिनी तीव्र दाहम तो मांस जाल समावृता, तो ये किसके लिए बताया है, जालिनी के लिए बताया है कि तीव्र दाह होगा उसमें और मांस का जाल के समान होगा, कौन, जालिनी। फिर यहाँ पे बताया है महती पीड़िका, नीला पीड़िका, विंता स्मृता। विंता कैसा होगा, महती पीड़िका नीला होगा, कैसा होगा, नीला होगा। फिर यहाँ पे पुत्रग्नि पुत्रणी के बारे में बताया गया है महत्य अल्प चिता गेय पीड़िका सातु पुत्रग्नि। मतलब कैसा होता है पुत्रग्नि मसूर के समान आकार वाला होता है, कैसा हो, नहीं सॉरी आकार में बड़ा होगा किंतु छोटे छोटे फुंसियों से युक्त पीड़िका होगा। महत्य अल्पचिता मतलब बड़ा होगा लेकिन आकार में छोटे छोटे फुंसियों से युक्त होगा पुत्रग्नि। फिर यहाँ पे बताया मसूरिका, मसूर मसूर समस्थानम गेय तु मसूरिका। मसूरिका के लिए क्या बताया, जो मसूर के दाने के समान आकृति वाला होता है वो कौन होगा, मसूरिका। इंपॉर्टेंट आपको ये याद रखना है। अलजी के लिए बताया रक्ता सीता स्फोटवती दारुणा अलजी भवित, मतलब जो रक्त सीता आकृति के समान का होगा, मतलब जो लाल काली फुंसियों से व्यापक व्याप्त और दारुण और जो अत्यंत दुखदाई होगा वो कौन होगा, हमारा अलजी होगा। तो यहाँ पे आपने अलजी के लिए देखा। फिर आगे बताया है आगे विदारी, विदारी कंद वृत्त वृत्ता कठिन। विदारी कैसे होगा, विदारी कंद के आकार के समान कठिन होगा, विदारी कंद के समान होगा कैसा, कठिन। तो विदारी कंद के लिए बताया है। फिर विद्रधि के लक्षण के लिए क्या बताया, विद्रदेह लक्षण युक्त गे विद्रधि। तो यहाँ पे आपको आप देखेंगे विद्रधि के लिए क्या बताया, जो विदारिक और विद्रधि के लक्षण वाला विद्वानों द्वारा वो विद्रधि कहते हैं, विदारिक विद्रधिका। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। आप वापस से रिपीट करूंगी मैं यहाँ पे, आपको ध्यान से देखना है कि जो शराव मात्र, जो शराब के समान बीच से दबा हुआ रहता है वो शराविका होगा। फिर जो गौर सरसप के समान होगा वो सरसपिका। कच्छपिका जो कछुए, कछुए के पीठ के समान का होता है दहा युक्त होगा वो कच्छपिका। फिर जो जालिनी वाला होगा, जो तीव्र दाह मांस के जाल के समान होगा वो जालिनी होगा। महती पीड़िका नीले रंग का कौन होगा, विंता होगा। फिर महत्य जो बड़ा होगा अल्पचिता गे पीड़िका, जो बड़ा होगा लेकिन छोटे छोटे फुंसियों से युक्त होगा कौन, पुत्रग्नि होगा। फिर मसूरी का, मसूर के दाने के समान आकृति वाला जो होगा मसूरी का। रक्त सीता लाल काले स्फोट से युक्त और जो दारुण एकदम दुखदाई होगा वो कौन होगा, हमारा अलजी होगा। फिर यहाँ पे विदारी कंद के समान जो होता है जो कठिन हो, विदारी संद के सम, कंद के समान जो कठिन होगा वो कौन, विदारिका होगा। और विद्रधि के लक्षण से युक्त कौन होगा, विद्रधि होगा। तो ये आपको इस प्रकार प्रमेह पीड़िका को याद रखना है। फिर आगे वर्णन किया गया है। फिर यहाँ पे प्रमेह पीड़िका, असाध्य पीड़िकाएं कैसी होती, इनके बारे में लक्षण के बारे में बताया गया है। जो गुदे हृदय सिर पृष्ठ मर्म स्थान पर होगा वो कैसा होगा, असाध्य। स उपद्रव दुर्बल अग्नि पीड़िका परि। तो यहाँ पे क्या बताया, कृष्ण मनुष्य, मनुष्य के जब गुदा हृदय सिर स्कंद पीठ और मर्म स्थानों पे होगा और उपद्रव से युक्त पीड़िका होगा वो असाध्य होगा, उसकी चिकित्सा हमें नहीं करनी चाहिए। फिर यहाँ पे आपको एक रेफरेंस के लिए बताया गया है असाध्य वातज प्रमेह के बारे में। यहाँ पे एक रेफरेंस के लिए एक श्लोक बताया गया है, कृत्सनम शरीर निष्पीड्य मेदो मज्जा वसा युक्त अध प्र-, प्रक्रमते वायुस्तन असाध्यतवा। मतलब जो वायु सारे शरीर को निचोड़ कर मेद मज्जा वसा के साथ जो होता है नीचे बस्ती प्रदेश में जाकर क्या करता है, प्रमेह उत्पन्न करता है और मूत्र के साथ इन धातुओं का उत्सर्ग करता है। इसीलिए वातज प्रमेह को क्या बताया, असाध्य बताया है।
फिर यहाँ पे बताया गया है कि जिन मनुष्य में जो होता है प्रमेह के पूर्व रूप के लक्षण दिखाई देने लगे और मूत्र की राशि जो होता है बढ़ जाए। हमने प्रमेह के पूर्व रूप के लिए क्या पढ़ा था पीछे? हमने प्रमेह के पूर्व रूप के लिए पढ़ा था कि अविल प्रभुत मात्रा में मूत्र, अविल और प्रभुत मात्रा में जब मूत्र का त्याग हो तो वो प्रमेह रोगी। तो वैसा लक्षण अगर दिखाई देने लगे तो उसे प्रमेह रोगी है ऐसा समझना चाहिए। फिर असाध्य मधुमेह के लक्षण बताया गया है। आपको ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। यहाँ पे यहाँ पे आप देखेंगे पीड़िका पीड़ितम गाढ़म उपद्रव्य मधुमेहिन अचष्टे असाध्य प्रतिक्रिया। यहाँ पे क्या बताया, प्रमेह पीड़िकाओं से अत्यधिक पीड़ित, जो प्रमेह पीड़िका से भी बहुत पीड़ित है और पूर्व उपद्रव में जो ट्वेंटी उपद्रव पढ़े थे उनसे भी पीड़ित है तो उसे मधुमेह ग्रस्त है ऐसा जान के असाध्य होता है। तो असाध्य मधुमेह के क्या लक्षण है? कौन कौन सा व्यक्ति असाध्य होता है? जिनको दस प्रमेह पीड़िका है और ट्वेंटी उपद्रव है, ऐसे लक्षण वाला व्यक्ति जो होता है मधुमेह ग्रस्त है और वो कैसा होगा? असाध्य होगा। तो ये चीज़ आपको यहाँ नीचे लिख लेना है कि टेन पीड़िका और ट्वेंटी उपद्रव वाले व्यक्ति असाध्य है। फिर यहाँ पे मधुमेही चलने, मधुमेही में कैसा होगा लक्षण ये देखेंगे आप। यहाँ पे देखिए, स चापि गमनात् स्थानम स्थानात् आसनम अच्छति आसनात् वृणते शयन शयन से स्वप्न। आपको यह क्या समझा है कि जो मधुमेह वाली व्यक्ति होगा उसको चलने में नहीं होगा और खड़े रहने में नहीं होगा, खड़े रहेगा तो बैठ जाएगा, बैठेगा तो लेट जाएगा, लेट जाएगा तो सो जाएगा। ऐसा टाइप है कि जब कोई व्यक्ति मधुमेह से ग्रस्त है वो बहुत आलस वाला हो जाता है, तो वो कोई भी स्थान पे ज़्यादा देर चल नहीं पाएगा। चलेगा तो उसका मन करेगा कि वो बैठ जाए कहीं पे, जब वो बैठ जाएगा तो उसका मन करेगा वो कि वो लेट जाए थोड़ा सा अपने कंफर्टेबल पोजीशन में, फिर जब वो लेट जाए तो वो सो जाएगा। इस प्रकार आलस्य होता है मधुमेह वाले व्यक्ति, उसके लक्षण यहाँ पे बताए गए हैं, आप इस प्रकार यहाँ पे देख लेंगे। फिर यहाँ पे देखिए लिखा है, सर्व एवं प्रमेहस्तु काले अप्रतिकारिणा मधुमेहत्व तदा असाध्य भवति। क्या बताया, जब आप सभी प्रकार के प्रमेहों का प्रारंभ अवस्था में अगर चिकित्सा नहीं करेंगे तो कुछ काल के बाद अप्रतिक्रिया, मतलब चिकित्सा नहीं करने के बाद कुछ काल के बाद वो मधुमेह में कन्वर्ट हो जाएगा और कैसा हो जाएगा, असाध्य हो जाएगा। तो हमें कोई भी प्रमेह की प्रारंभ अवस्था में चिकित्सा करनी चाहिए, नहीं तो वो कुछ काल बाद अप्रतिक्रिया करने पे वो मधुमेह में कन्वर्ट हो जाएगा और कैसा हो जाएगा, असाध्य हो जाएगा। तो इसी प्रकार हमारा अध्याय यहाँ पे समाप्त होता। आई होप आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आप लोगों को कोई भी क्वेरी या कोई भी डाउट है तो आप नीचे comment सेक्शन में पूछेंगे, या फिर आप हमारे Instagram page the Ayurveda channel है वहाँ पे आप जाके फॉलो करेंगे, जिसका आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। वहाँ पे आप हमें comment dm कर सकते हैं, कोई भी डाउट क्वेरी होगा तो आप वहाँ पे हमें dm कर लेंगे। Thank you for watching, please like share and subscribe.